हुआ जहनसाति हो कैसे हो आप शब यह असा करते हैं कि आप सभी स्वस्त होंगे अच्छे होंगे मस्त होंगे जबर्दस्त होंगे और शंग कर पढ़ाइक कर रहे होगे तो पढ़ाइके इसी स nutzen को जारी रखने के लिए हम लेकर आए हैं रिजनिंग का बहत्रीन सेसन और जैसा कि आप लोगों पता है आज है प्रेक्टिस सेट नमबर 31 तो आज हम लोग फिर से स्कोर करेंगे 25 बाइ 25 का और देखते हैं कितने ऐसे बच्चें हैं जो इस स्कोर को पूरा करते हैं चलिए स्टार्ट किया जा और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा जो रेलवे एलपी है रेलवे टेक्निशन ग्रेट 3 कम्प्लीट फांडेशन बैच तो भई बिलकुल देर ना करें इस कम्प्लीट फांडेशन बैच को लेने के लिए नीचे दिये के नमबरों पे कॉल क कहां करेंगे और सभी बच्चे को बताना है ऑज के सब्सक्रें का पहला इसका उसर क्या होगा इसका और कुछ कुछ म्हा nào कुछ समय देदे हैं टाइम जो रहे गा न वो केवल यहाँ पर पूछ रहा है यहाँ पर क्या आएगा बता दो यहाँ पर क्या ना चाहिए अब देखे टाइम is over मेरी एक बात सुनिएगा बड़े कोर से टाइम is over time over हो चुका है सुनो भई यहाँ पर आप एक बात बतारा सिर recommend यहाँ पर O है ना ठीक है दूसरे नमबर पे यहां पे हो आ गया फिर देखो भई यहां पर पहले पे 1 फिर यहां पे 2 पर यहां पर 3 पर यहां पर जब 4 पे है तो जायर सी बात है यहां पर कहां पे आएगा तो यहां पर 1, 2, 3, 4 4 यह हो गया और 5 यहां पर कहां पे आएगा तो सबसे पहले यहाँ पर 1T देखो भई, पहले यहाँ पर 0T, फिर 1T, फिर 2T, फिर 3T, फिर यहाँ पर 4T, 1, 2, 3, 4, 4T हो गया, फिर आपका O आएगा एक बात और है, यहाँ पर 6T था, 1T घड के इधर चला आया, अब देखो इसमें 1T हट के इधर चला आया, इसमें 1T जब हटके इधर आएगा, तो कितने T बचेंगे, को T बचेंगे, तो डबल टी ओ, डबल टी ओ, ट्रिपल 4, तो यहाँ पर क्या हैगा, ट्रिपल T, क्लियर हो गया, ट्रिपल नहीं, 4T, राइट आंसर, आप्शन नमबर B होगा, ठीक है, कितने बच्चों ने आप्शन भी दिया है, बोलो भई, लॉजिक क्या लग रहा है, अच्छे एक बास सुनिएगा, जो समन 37 का हैंडेट से है, बताना है, और वही रुलेशन का अगर 29 का 76 से है, तो 24 का किस से होगा, सभी बच्चे स्टार्ट हो जाएं, और बताईए आंसर क्या आना चाहिए, हाँ जी, बताईए क्या आंसर आएगा आप लोगा, टाइम तो ओवर हो गया है, क्यों, टाइम तो हमारा ओवर हो गया है, अब देखो भी लॉजिक क्या लग रहा है, अच्छा 37 से हैंडेट बनाएंगे कैसे, सबसे पहली बात आती है, कि अगर हम यहाँ पर 3 का मल्टिप्लाई कर दें, तो य यहाँ पर कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, आप लोगा 211, और 211 भी 3 का मल्टिप्लाई कर दें, किस 111 होगा, अगर 3 का मल्टिप्लाई कर दें तो, और इसमें किवल 11 घटा दो, तो क्या हैंडेट नहीं आएगा, आपने मुला, यह सर, हम यह कहना चाहते हैं, कि अगर आप इसमें 3 का मल्टिप्लाई करोगे, तो यहाँ पर कितना हैगा, 20, 30, 60, और 29, 27, तो साइड 87 आएगा, और 87 में अगर आप 11 को लेस कर दोगे, यह 6 और यह हो जाएगा, 76 आएगा, तो सेम उशी प्रिकार, अगर हम यहाँ पर 3 का मल्टिप्लाई करते हैं, तो 3 जोगा 12 ह होगा, और यहाँ पर 3 दोनी 6, 7 होगा, और 72 में अगर 11 को लेस कर दोगे, तो यह आजाएगा, 61 और राइट आंसर हो जाएगा, option number B, तो यह था second question, next question, question number 3, बताएगा answer क्या आना चाहिए, ठीक है, question को पहले पढ़िएगा, समझेगा, और इतनान से जबाब दीजेगा, च यहाँ, good evening, good evening, good evening, good evening, सभी बच्चों, good evening, अब तो answer देतो, चलिएगा, अब देखना है भी, कितने बच्चों का आगया, कितने बच्चों का आया, भी answer, ठीक, अभी किसी ने जवाब नहीं दिया, सुनिये का बात क्या है, सभी डिब्बे कुत्ते हैं, आपने बोला, सभी सभी डिब्बे जो होंगे, ये कुत्ते होंगे, आपने बोला, सभी डिब्बे क्या है, तो सारे के सारे डिब्बे जो है, वो कुत्ते होंगे, आगे देखना है, क्या देखना है, जड़ा सोचिएगा, कुछ कुत्ते चुहे हैं, तो आपने बोला, कुछ कुत्ते क्या है, क कोई डिबा कुत्ता नहीं है। वो चूह हैं, बिलकुल सभी है, यानि आप लोग का यहाँ पर केवल दूसरा और तीसरा से, अरे जा रहे हैं, लेकिन इसमें तो आ नहीं रहे दूसरा तीसरा, क्या होना चाहिए बई, कोई डिबा कुत्ता नहीं है, तो गलत हो गया बिलकुल सभी, कुछ कुत्ते चूहे नह कुछ चुए कुट्ते ने से doubtful है हो भी सकते नहीं भी हो सकते यह गलत होगा वई केवल तीसरा सही होगा right answer option number a होगा doubtful है दूसरे में हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है next अब बताएगा logic आप लोगों बता रहे कि इस question में क्या logic लगाए कि हमारा answer आज है ठेक है सभी बच्च बिल्कुल नहीं doubtful है ना इसलिए हमने क्या काट दिया था बताएगा logic लगाए इसमें आना क्या चाहिए एक मिट एक मिट जड़ा सुन लीजेगा अगर हम एक काम करें logic ये है ना कि अगर हम इन दोनों से क्या 32 बना सकते है नहीं अगर एक काम करें तो को logic बड़ा simple हमको समझी में आ रहा है अगर इसमें इसका multiply कर तो देख लो भी logic हमको समझी में जो आ रहा है न कुछ इस टैप से है ऐसा लग रहा है कि यही answer आप लोगा आएगा देखो भाई अगर हम 23 में इसमें 3 का multiply कर दे कितना होता है 69 और 69 में अगर फिर से 3 को 3 का गुड़ा करके यही संख्या 3 को जोड़ दो तो आज अगा 72 हम एक बात कहरें अगर इसमें आ आप 4 का multiply कर दो कितना आएगा तो आपने ओला 4 दोनी 8 ठीक है बहुत अशी बात है और यहाँ पे 4 ती यहां 12 और 128 में अगर 4 को जोड़ोगे कितना आएगा आपने बोला 132 सेम वही काम इसमें करेंगे अगर आप इसमें 5 का multiply करते हो तो 16 पंचे 80 होगा और 5 अगर इसमें नमबर next की बाग करें बताओ इसमें logic क्या लग रहा है सोचिएगा समझिएगा कह रहा किसके sequence क्या क्या का आ गया है इसको सार्था क्रम में लगाएं एक sequence से लगाना है और यह पहचानना है कि यह sequence क्या है ठीक है सभी बच्चे sequence को पहचान के option को देखें कि कौन सा option सही होन गजब का अंसर दे रहे हैं बिल्कुल सही वे बिल्कुल सही आंसर आप लोग दे रहे हैं बड़ा इतना नान से करना अच्छा एक बात बताएए सबसे पहले हम आपसे ये कहें कि सबसे पहले प्रधान मंतरी तो आपने लब सर पंडी जवालन नहरू तो आपने third पहले ले लिया अच्छा देखो सबसे पहले PT नहरूँ अब अगर हम PT नहरू के बाद करें अगर हम बात करें पहले पंडी जवाल नहरू न करें इनका घेल खतम इंद्रा गांधी के बाद आते हैं अटल विहारी बाशपेई तो यहाँ पर अटल विहारी बाशपेई लास्ट में आते हैं मनमोहन सिंग देखो भई यहाँ पर 315 24 कहीं है तो आपने बुला यह सर 315 24 option number D में है तो D हमारा exact और right answer हो जाएगा clear तो सही जवाब क्या हो जाएगा option number D और काफी बच्चे मतलब सभी बच्चे answer D बोलने हैं बहुत बढ़े हैं सांदार अब इस question में कि कीजे सभी बच्चे हाँ बहुत बढ़े हैं आपका भी सही है बहुत सांदार बहुत बढ़े हैं बहुत अच्छा करो बच्चों बताएगा इस answer क्या आना चाहिए कमेंट नहीं पढ़े पढ़ रहे हैं यह तो कमेंटी पढ़ लिया तो आप लोगों पढ़ा लें दो में से एक करना पढ़ेगा ठिक है टाइम इस ओवर अच्छे एक बात बताएगा यहाँ पर इन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा आ नहीं कितने आ यहाँ थीग में यहाँ पर पता नहीं इन दोनों के बिच difference कितने का रहा है आपने बोला सर 3 का रहा है इनके बिच कितने का रहा है पाच का रहा है तो इनके बिच कितने का रहा है दस साथ सत्रा और अगर हम 24 में सत्रा जोड़ेंगे तो साथ चार यारा 2 एक तीन एक चार 41 और right answer आजाएगा 41 क्लियर में double difference में solve होगा तो right answer क्याएगा 41 काफी बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने 41 answer दिया बिलकुल ही exact और right answer आपको ने दिया अब ये रहा अगला question बताएगा इस question का answer क्या आना चाहिए बताएगे बोलना तो आप ही लोग को है ना बताना तो आप ही लोग को है ये तो हम बताएगे नहीं हांजी बताएगे time is over अच्छा मेरी एक बात सुनिएगा नीरज रिंकू का पिता है question ये बोला गया है जो नीरज है ना नीरज ये किसका पिता है नीरज जो है वो पिता है किसका पिता है रिंकू का पिता है तो आपने बोला सर जो नीरज है वो पिता है और किसका पिता है ये है रिंकू का पिता तो यहाँ पर रिंकू आ गया ठीक है एक छोटी सी बात जिया और टिया रूबी की बेटिया है जिया और टिया किसकी बेटिया है रूबी की बेटिया है जो रिंकु की इकलोती बेहन है रूबी रूबी जो है रिंकु की इकलोती बेहन है और इसकी बेटिया क्या है जिया और टिया जिया और टिया क्या है इसकी इकलोती सरी ये बेटिया है सुनिएगा विश्नु जो है र रिंकु और गीता का पुत्र कौन है तो रिंकु और गीता का पुत्र जो है वो विश्नु है तो रिंकु और गीता का पुत्र ने इन दोनों की शादी हुई है रीता और विश्नु रीता रिंकु और गीता का पुत्र है ठेक है बई तो विश्नु कौन जगा गीता और यहां पर पूछा गया नीरज का टिया से क्या संबंद है छोड़ा सा कॉशन नीरज का टिया से क्या संबंद है नीरज जो है वो टिया के क्या लगेंगे तो आपको पता है बेटी की जो बेटी होती है वो तो नातिन लगती है लेकिन भई ये बताओ मम्मी के जो पापा होते ह क्या बोलते हैं तो आप लोगे लिड़ेस, इनको नाना बोलते हैं तो right answer यहां पर क्या जगा नाना ठीक है कुछ बच्चे जो मामा बोलने है फिर से गौर से सुनने question मामा नहीं है सही जबाब नाना होगा बहुत सारे बच्चे मामा टिक है मामा गलत आंसर है बई मम्मी के पापा को आप लोग नाना बोलते हैं इस बात को ध्यान में बैठा लीजेगा next question अब बताईए आपके सामने question ये का आगया है कि अगर इन में से हम किन दो साइनों को change कर लेंगे किन दो चिनों को बदलने कि यह हमारा जो balance हो जाए बताईए time is over अच्छा एक बात बताईएगा हमें ये लग रहा है ना कि अगर हम लोग सबसे पहले minus की जगह प्लस और plus की जगह माइनस कर दे कोई दिक्कापी ड़ा solve करते हैं लेकिन ये 54 गुणे आठ लगता नहीं कि बहुत जादा बड़ा हो जाएगा और घटाएंगे तो कभी 24 पॉसिबल नहीं कियाएगा तो सर ये तो हमारा गड़बड हो गया option number B को ढ़ालो बई option number B क्या कह रहा है जहाँ पे divide है वहाँ पे minus कर दो जहाँ minus है वहाँ पे divide कर दो चेक कर लिया जाए 54 इंटू 8 और यहाँ पे multiply एक बटे 8 minus का 12 प्लस का 27 चेक कर लिया जाए अगर काटेंगे तो 48, 48 हैगा 6, 69 में 24 यहाँ पे 9 आएगा और 9 minus का 12 प्लस का 27 एक बात बताओ 27 में 9 जोड़ेंगे कितना आएगा 36 बात समझ में आ रही और 36 में अगर 12 घटाएंगे 36 में अगर 12 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा भई 6 में से 2 गया 4 और 3 में से 1 गया 2 तो 24 बराबर 24 और right answer हो जाएगा option number B तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा option number B टिक कर लिजिए next question अब बताओ भई ठेक बहुत अच्छा हाँ आप सब लोगा सही है बहुत सांदार बहुत बढ़िया अब देना हो गया question का answer question number 9 बताएगा answer क्या आना चाहिए एक बार सभी बच्चे इस question का जवाब देंगे time is over अब देखी क्या बोला गया है छोड़ा सा point है 6 दोस्त है बहुत अची बात है और एक पंक्ती में खड़े है ठेक बहुत अची बात है सबसे पहले 6 friend है और एक पंक्ती में खड़े है 1,2,3,4,5,6 अच्छा एक बात आप लोगो और पता होना चाहिए इन सभी का अगर question में आपको face नहीं दिया गया है कि वो north की ओर देख रहे हैं कि south की ओर देख रहे हैं तो अपने मन से हमेशा north मानते हैं ठीक है और अगर north मानेंगे तो हम सब को पता है अगर north मानते हैं तो इधर left होता है और इधर right होता है ये बात सब को पता है अब same इसी condition में question पे apply करना है देखे क्या बोला गया है नेहा और चैत्रा के बीच दो वेक्ति हैं यानि आप ये बोलना चाहते हो सर जो नेहा है न नेहा और चैत्रा के बीच कितने लोग है तो नेहा और चैत्रा के बीच दो लोग है ये clear हो गया अगला point ये कहा गया है कल्पना ठीक रासी और नेहा के बीच में है नेहा और देखे कल्पना ठीक रासी और नेहा के बीच में है तो जो कल्पना है ना कल्पना वो किसके बीच में है नेहा और रासी के बीच में है कौन है कल्पना तीर हो गया अब देखी क्या बोला गया है हेमंत चैत्रा के पडोस में खड़ा है हेमंत जो है ना ये चैत्रा के पडोस में खड़ा है तो हेमंत ये खड़ा हो गया चैत्रा क सञसे के बीच कौन खड़ा बही जो हमनोंने मानना यह गालपन को द्यान दो वई अब क्या बोला गया करणा और चैत्रा के बीच तो नहा और चैत्रा के बीच कितने वेक्ति हैं नेहा और चैत्रा के बीच दो वेक्ति हैं अगला पॉइंट क्या बोला गया है कहा गया है वे कल्पना ठीक रासी और नेहा के बीच में है तो कल्पना ठीक रासी और नेहा के बीच में कौन है कल्पना है चलो भी बहुत अच्छी बात ह अब सुनेगा हेमंद चैत्रा के पडोस में खड़ा है तो जो हेमंद है ना वो चैत्रा के पडोस में खड़ा है आगे नेहा पंक्ती के एक छोर पर है तो चैत्रा और तनय के बीच कौन खड़ा है अच्छे एक बात बते हैं चैत्रा और तनय के बीच हेमंद खड़ा है तो र सदी से बता दीजी आप लोग ठीक है बता हो लॉजिक क्या लग रहा है और आंसर बताईएगा हाँ भई साही है बिलकुल साही है ताइम इस ओर अच्छा देखिएगा एक छोड़ा सा पॉइंट अगर हम यहां पे काम करें अगर इन चैने में चोवन नहीं यह तो बनेगा नहीं ठीक है अब क्या करना पड़ेगा अगर हम यहाँ पे 6-9 में चोवन नहीं बनेगा अगर हम इसका स्क्वाइर कर दे इसका स्क्वाइर कर दे जड़ा इनका डिफरेंस देख ले जो ने बतवाएगा निफरेंस 81 में से 36 घटा देंगे तो 11 में से 6 गया 5 बसता है यहाँ पर 7 में से 3 गया 4 देखो लॉजिक क्या लग रहा अगर हम स्क्वाइर करके दोनों का डिफरेंस ले ले तो आंसर 49 में से 16, 48 कभी आएगा बिलकुल नहीं यहाँ पे 16 में से 4 गया 12 कभी आएगा नहीं अगर यह 10 है 100 में अगर 88, 64 घटा देंगे इतना हैगा आप लोगा 36 बिलकुल राइट आंसर ऑप्शन सी बिलकुल सही जवाब होगा दोनों के स्क्वाइर करके डिफरेंस ही हमारा आंसर हैगा बिलकुल सही जवाब जिन बच्चों ने ऑप्शन नमबर सी दिया यह बच्चा इसमें D नहीं होगा जो बच्चे D देख लो भई D ने योगा D कैसे हो जाएगा D गलत आंसर है आप यहाँ पर 10 का स्क्वाइर करोगे 8 का स्क्वाइर करोगे घटा दोगे तब हमारा 36 हैगा नेक्स्ट मिरर इमेज की पहचान है बई आप बतास में मिरर इमेज बताना है मिरर इमेज की पहचान होतीगी लेफ्ट का राइट होता है राइट का लेफ्ट होता है कभी भी टॉप बॉटम बदले नहीं जाते हैं अब ये आपको तैय करना है कि इसका सही जवाब क्या होना चाहिए अच्छा एक बास समझेगा आपने का सर सबसे स्टार्टिंग में B है तो सबसे स्टार्टिंग में B है इधर लास्ट में D होना ची लेकिन इसमें तो 5 है तो ये तो होगा नहीं इसमें 5 है ये तो होगा नहीं इन दोनों में कोई ना कोई होगा आपने बोला सर यहाँ पे B होना ची तो B तो है नी तो साहिज जाहिए सी बात आंसर क्या होज़ेगा option number C clear next आप बताईए जल्दी से गड़ना होगा और आंसर देना होगा बताई इस question का जबाब क्याएगा logic तो आप ही लोगों को लगा रहा है और आंसर आप ही लोगों को देना है time is over अच्छा देखो बई कितने बचे जब आप देने कोसिस कर रहा है एक बात बताई यह आपको पता है direction total art होती है और इसमें आपसे यह का गया एक छोटा सा point आठ लोग है आठ डिरेक्शन है आपको पता है यह north होता है यह south होता है यह east होता है यह west होता है यह north east होता है यह south east होता है यह south west होता है और यह north west होता है ठीक है आपसे यह बोला गया है कि यहाँ पर जो देखो बई सबसे पहला point Q जो है ना Q यह दच्छडपूर अब यहनी South East में बैठा है तो Q कहां बैठेगा सुन लिजेगा जो Q बैठेगा ना यह South East में बैठा है यहाँ पर अबने बैठाल दिया अब यह बोला गया है तो W किस दिशा में होगा एक बात समझना आठों लोग जो है ना वो anti-clockwise में एक sequence में बैठे है ठीक है एक goal image के परिता बहुत अच्छी बात है तो यह हमारी goal table है और इसमें बैठे हुए है अब एक बात बताए सबसे पहले अगर जो Q है अगर वो दच्छडपूरब में बैठा है और सभी anti-clockwise एक समान रूप से sequence में बैठे है तो Q के बाद यह R, S, T, U, V, W और यहाँ पर क्या ज़ेगा आप लोग का P अरे बहुत यहीं से तो इस start है P, Q, R, S, T, U, V, W और आपसे पूछा गया है W किस दिसा में है तो यह कौन सी दिसा होगी दच्छण पश्चीम होगी South West और राइट आंसर होजाएगा option number B कुछ बच्चे North East बोलना है गलत है North East कैसे हो जाएगा बई राइट आंसर South West होगा दच्छण पश्चीम होगा सुधार कर लीजे जो बच्चे North East आंसर दे रहे हैं अगला कौश्चन आप बताएगा इसमें समय नहीं देंगे कितना छोटा कौश्चन है और करना आप लोग को है देखो बई इसमें तो कुछ है नहीं बिल्कली हलुआ गोश्चन है आप से यही तो कहा जा रहा है कि एक जोगर एक किलोमेटर पूरब में गया उत्तर की और मुड़ता है फिर 4 km तय करता है देखो मैं यहाँ पर 1 km कहा गया पूरब में उत्तर की और मुड़ा और 4 km तय किया फिर कहा गया पश्यम की और मुड़ता है और 6 km चलता है 6 चला फिर कहा गया फिर वह अपने बाईं और मुड़ता है और 4 चलता है बाईं और मु नीचे लेकिन अगर हम बात करें इसमें तो लेफ्ट या नी बाया नीचे होगा राइट उपर होगा तो ये का आगया फिर लेफ्ट मुडता है और चार किलोमेटर दूरी तैय करता है बहुत अच्छी बात है अब वह अपनी स्टार्टिंग कॉइंट से कितनी दूरी पर है टोटल च्छै है सुनो भई टोटल च्छै ये एक है तो इस स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी है ये च्छै है और एक है तो बोलोगे सर पांच किलोमेटर पश्चिम की उर है तो बोलोगे आंसर क्या हैगा पांच किलोमेटर पश्चिम में और सोरी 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 क्या बोला गया है तब वह अपनी प्रारंबिक इस्तिती इसके रिफरेंस में कहा है तो पाँच किलोमेटर पश्चिम में है राइट आंसर आप्शन नमबर यह होगा क्लियर हो गया ठेक बहुत बड़े हैं अगला कोश्चन बताएगा इसका अंसर क्या एगा अरे तो ब्रुकली सिंपल है कुछ नहीं किया गया है अगर आप देगो बढ़ा है क्या बोला गया कि समझने की बात है कैसे समझा और कैसे कर ला लें इसमें vaccines क्या ना चीए चोटा सा पॉइंट आपको समझा रहें कुछ भी question में नहीं है आपको पता है इसका पोजड यह होगा इसका पोजड यह होगा इसका पोजड ही होगा क्या बोला गया है कि बताइए कि जो open dice है वो किस dice को खोला गया हम आप से कहरे हैं 6 का opposite 4 होगा 1 का opposite 2 होगा 3 का opposite 5 होगा और जो चीज opposite होती वो कभी भी आप लोगे बगल में तो आएगी नहीं तो आपने बोले सर यहां पर 1 और 2 यह opposite है लेकिन यह तो बगल में दिखा रहे है एक दो वाली condition यहां पर भी पॉसिबल नहीं है तीन और पांच opposite है जबकि यहां पर बगल में तो यह भी नहीं होगा तो जाइर सी बात आप्शन कौन सा होगा D होगा सभी बच्च होगा D आ रहा है बहुत सांदार आप बताएगा question number system बताएगा क्या answer देना पसंद करना है बताएगा इसमें answer क्या आना चाहिए यह तो बहुत simple है answer दे सकते हैं आप लोग time is over अच्छा मेरी एक बात सुनिएगा अगर हम क्यों है 17 है 17 में 3 जोड़ेंगे मेरी बात हर चीज को बड़े गौर से समस्ते चलिए और करते चलिए अगर हम 17 में 3 जोड़ेंगे तो यह आजाएगा 20 20 बराबर होता है टी ठीक है 20 में 3 जोड़ेंगे 23 23 में 3 जोड़ेंगे 26 ठीक है बहुत अच्छी बात है मेरी एक बात सुनिएगा टी तो आगया किसी हो अरे बस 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 कुछ सोचना ही नहीं अगर एक्जाम में बैठोगे तो अगर टी आ गया तो बताओ इन चारों में पहले पे पहले प्लेस पर टी किसमें है तो आपने बलाए डी में तो राइट आंसर हो जएगा ऑप्शन नमबर डी डी हमारा बिल्कली एक्जेक्ट और एकुरेट आंसर आएगा अगर हम बात करते है नेक्स्ट कॉशन की तो बताओ ये कॉशन नमबर बोलो बैस कॉशन में क्या लॉजिक लग रहा है एक निशित कोड में फ्यूल को 50 लिखा गया है ठीक बहुत बढ़ी है जल्दी से आप लोग जवाब देंगे क्या ना चाहिए एक बार सभी बच्चे इस कॉशन का अंसर देंगे अगर फ्यूल को लिखा गया है 50, जीर को लिखा गया 44 तो फियर का कोड क्या होगा कीजे वही सभी बच्चे फ्यूल को 50 लिखा गया है कर लो सोचो फ्यूल बराबर 50 कैसे आया अब देखेगा सुनिएगा हम क्या कह रहे है F बराबर 6, U बराबर 21, E बराबर आता है आप लोगा कितना 5 और L बराबर 12 एक बास सुनिएगा अगर हम यहाँ पे काम करें 12 और 6, 18, 18, 5, 23, 23, 23, 46, दो घटा देंगे कितना हैगा आप लोगा 46 में दो घटा आएंगे तो आएगा 44 यानि इन सब को जोडने पर 44 और अगर अपने मन से 6 जोड देंगे तो आएगा 50 क्या वो लॉजिक इसमें मैच कर रहा है चेक कर लेते हैं जे बराबर 10 ये 5, 15 और 5, 15 ये हो गया 20 और 8, 18 और इनको जोड़ेंगे तो कितना हैगा 38 और 38 में अपने मन से 6 जोड़ेंगे तो क्या 44 और बिलकुल राइट है सेम उसी प्रिकार हमें करना क्या है ए बराबर 6, a बराबर 1, r बराबर 18 और e बराबर हो जाएगा 5 इन सब को जोड लेते हैं यहां पे 18, 19 देखो भई 18, 19, 20, 20, 30 आएगा सीदे सीदे कैसे तो 6, 5, 11, 12 और 18, 12 आएगा 30 और 30 में अगर अपने मन से 6 जोड़ेंगे तो आएग इन में सबसे अलग कौन सा होगा बताना आप लोग को है किवल 20 सेगेंड के भीतर आप लोग यह बते कि सबसे अलग क्या होगा बहुत तीजी कॉश्चन है बस थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा लॉजिक लगाईएगा बहुत साइक कुछ बच्चे जवाब तुरन दे रहे हैं बहुत बात है अच्छा एक बात बताएगा अगर हम इसमें 5 का मल्टिप्लाई कर देंगे तो मालूम कितना आजाएगा यह आपकी वैलू आजाई कितने तो भई यह हो जगा 56885 इसी प्रिकार अगर हम इसमें 5 का म अगर हम इसमें भी 5 का मल्टिप्लाई कर दें तो वैलू कितने गी 82600 पिंचान में लेकिन लेकिन यहाँ पर हम एक चीज़ दिख रहा है अगर 5 से मल्टिप्लाई करेंगे तो यहाँ पर 5 एक कम 5 लेकिन 5 में 0 का करेंगे तो यहाँ पर 0 आएगा जबकि यहाँ पर 1 है तो हम जी बोलना तो आपी लोगों है बताना तो आपी लोगों है अ है अ भी तो मैं टायम नहीं देंगे बिलकुल भई सर्ट यह प्रोडी से गीजे यह तो फुर्ण कर लो गेंगे अच्छ़ पाद बताएगा इसमें कितने स्कॉयर हैं तो सबसे अलग क्या हो जाएगा option number C अगर हम next question की बात करें तो इसको पढ़िएगा और सही answer देने की कोसिस कीजिएगा बताइगा इसमें answer क्या आना चाहिए ये depend करता आप लोग के उपर सोचो थोड़ा कि इसमें क्या answer आएगा बताइगा time is over अच्छा मेरे एक बात सुनिएगा क्या बोला गया है यहां पे statement है कि धूप में मनुस्य सरीर vitamin D उत्पन करता है ठेक है यह statement है फिर क्या बोला गया भोजन द्वारा प्राप्त ना करने पर भी मनुस्य सरीर में vitamin D होगा अच्छा देको भोजन द्वारा प्राप्त ना करने पर भी मनुस्य सरीर में vitamin D होगा ठेक बिलकुल सही बोला है भी धूप से मिलेगा अब सुनिए कैसे वैस्विक जनसाइंख्या का एक बड़ा हिस्सा vitamin D की कमी से ग्रस्थ है ठेक तो ये बताना है ये तो भी किसी तरह से सही नहीं है अब सुनना ये है कि क्या अंसर आना चाहिए दूप में मनें सरी vitamin D करता है बिलकुल सही क्या होगा इसमें केवल अनुमान पहला सही होगा next question number 20 बताईए आंसर क्या ना चाहिए इसका हाँ हाँ बिलकुल बिलकुल अरे कितना simple question है ये तो देखो कितना simple है time तो हम दे देंगे lowly time क्या दिक्कद है time तो हमने दे दिया बताईए time is ओर अब सुनिए क्या बोला गया है तस्वीर में एक आदमी क्यों रिशारा गरते हुए अनीता ने कहा उसकी मा की तस्वीर में फोटों में एक आदमी क्यों रिशारा गरते हुए अनीता ने कहा उस आदमी की जो मा है न उसकी मा की ठिक है इकलोती बेटी तो उसकी मा की जो इकलोती बेटी है वो कौन है अनीता की सास है अनीता की सास होगी यानी अनीता की सास तभी होगी जब अनीता का कोई पत्र होगा दोनों ने शादी की होगी तो भई आपसे पूछा गया है कि अनीत जो अनीता का आदमी है तो पूछा गया अनीता उस आदमी की क्या है अनीता जो है उस आदमी की क्या है बताईए वही क्या होगी छोटा सा पॉइंट फिर से बता रहे हैं क्या बोला गया यहां पे कहा गया है तस्वीर में एक आदमी को रिशारा करते वे अनीता ने कहा वही है मेरी मा है अच्छा सास नहीं है मेरी मा है उस आदमी की उस आदमी की मा की जो एक लौती बेटी है वो मेरी मा है तो जायर सी बात है यहाँ पर सौरी यह आपकी मा बता रहा सास नहीं बता रहा है मा है तो जायर सी बात है दोनों भाई बैहन तो बताओ बैहन की लड़की भांजी लगी तो right answer क्या आजाएगा भांजी option ने बिलकुल right होगा हाँ बिलकुल सही है आप लोगा next question कीजे सभी बच्चे बताइए answer क्या आना चाहिए हाँ जी बताइए answer क्या आएगा करना तो आप ही लोग को होगा बते किन दोनों चिन्यों को बदल दिया जाए कितने बच्चों का आगया है बहुत सांदर भई सभी बच्चा भांजी बहांजी बिलकुल सही है अगर हम यहाँ पर multiply के स्थान पर minus कर दें चलो भी minus कर दिया और अगर हम minus के स्थान पर multiply कर दें जड़ा सुनिए का बात हम क्या गह रहा है अगर हम यहाँ पर काम करते हैं कि जहाँ पर multiply हम वहाँ पर minus कर दें और जहाँ minus हम वहाँ पर multiply कर दें तो क्या बनेगा ये तो 3 बन जाएगा और प्लस का यहाँ पे 8 माइनस कितना होगा 15 दो ने 30 ठीक है बई और 30 में कभी possible है तो पहला तो answer आएगा यह नहीं प्लस की जगह multiply और multiply की जगह प्लस कोई दिकर नहीं देखते हैं यहाँ पे 3 आएगा 8 तरीक 24 और यहाँ पे प्लस का 2 माइनस का 15 एक बात बते हैं यह भी possible नहीं है ठीक है यह भी possible नहीं भी दो आ रहा है अब जहाँ प्लस है महाँ पे माइनस और जहाँ माइनस है महाँ पे प्लस अब एक काम करो 3 तरीका नहीं यह 3 हो गया प्लस का आठ दो नहीं 16 और प्लस सा कितना हैगा 15 ठिक यही तो होगा ना भे क्या होगा यह माइनस का होगा सॉरी मैं माइनस का तो यहाँ पे काम करो चेक कर लो भे यह जगा 16 सॉरी 15 और 3 कितना होगा तो 15 तीन हो जाएगा आप लोगा 18 और 18 में से 16 गया बचेगा 2 तो यहाँ पर 2 बराबर 2 यह नि राइट आंसर आप्शन नंबर C होगा C एक्जेट और राइट आंसर है सभी बच्चों का आगया होगा बहुत सांदर अगले क्वेशन का आंसर दिजिए क्वेशन नंबर 22 बताइगे इस क्वेशन में क्या लॉजिक लग रहा है अरय इसमें क्योवल दस सेगंड़ traum है यह बताइगा सुनिए का यह भारती हो गए यह चिके सक हो गए और इस तरहीं होगे अच्छा बताओ कुछ भारती क्या होंगे चिके सक होंगे और उसमें कुछ क्या होंगी कुछ भारती महिलाएं होंगी तो right answer क्या आजएगा option number D बिल्कुल सही जवाब जो बच्चों ने बहुत अच्छा भई काफी बच्चे फास्ट आंसर दे रहें भी इसका अब बताना हो question number 23 बताइए 23 का answer क्या होगा कह रहा है कि क्या टेली विजन पर ad band कर दिये जाने चाहिए अब तर क्या है का गया हाँ क्योंकि वैज्ञानिक अनैतिक होते तब तो यह गलत है भी कैसे अनैतिक हो जाएंगे गलत हो गया नहीं वैज्ञापन से होने वाली आंधनी दर्सकों की लागत को कम करने में मदद करती है बिल्कुल सही है भई तो यहाँ पे केवल दूसरा सही होगा right answer option number A होगा ठिक अगला question आप बताईएगा करो भई question number 24 और एक और question देते है question number 25 यह आप लोग का homework रहेगा question number 24 और question number नोट कर लीजेगा और question number 25 यह जो रहेगा आप लोग का homework रहेगा बड़े अराम से आप लोग करेंगे homework में यह दो question आप लोग के लिए question number 24 और question number 25 तो बचो आज के session को हम यही समाप करते हैं फिर मिलेंगे next day same time तब तक ले जय हिन जय भारत अपना ख्यार लखें जम कर पढ़ें और हरा हाल में selection ले कर रहे हैं आप झाल